Hello everyone, storyteller Shivani में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Coleridge की book Wordsworth's theory of poetics के बारे में, और इस वीडियो में हम तीन चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। पहला, Wordsworth theory of poetry and poetic diction, Coleridge criticism of it, और दूसरा merits and demerits of Wordsworth's poetry, Coleridge account of them. तो चलिए शुरू करते हैं। Wordsworth और Coleridge 1796 में एक साथ आए और उन दोनों के बीच हुए डिस्कशन से बहुत सारी थ्योरीज का जन्म हुआ, जिसे Wordsworth ने अपनी preface to the lyrical ballads में बताया है, और Coleridge ने भी इन्हें half the child of his brain कहकर इन थ्योरीज पर क्लेम किया। लेकिन बाद में उनके व्यूज़ चेंज हो गए और फिर उन्होंने Wordsworth की थ्योरीज से एग्री नहीं किया और उन्हें क्रिटिसाइज़ किया। तो सबसे पहले बात करते हैं Wordsworth की theory of poetics के बारे में और इस पर Coleridge ने क्या निंदा की। Wordsworth ने अपनी preface to the lyrical ballads में तीन इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट दिए। वो लिखते हैं कि वो हमेशा लो और रस्टिक यानी ग्रामीण या देहाती लाइफ चुनते हैं, क्योंकि इस कंडीशन में जो आवश्यक भाव है दिल का, उसे ज़्यादा अच्छी जगह मिलती है मैच्योरिटी को अटेन करने की, क्योंकि ऐसे में सादगी भरी लैंग्वेज यूज़ की जाती है, क्योंकि हमारे अंदर सिंप्लिसिटी होगी। दूसरा स्टेटमेंट ये था कि इन्हीं ग्रामीणों की लैंग्वेज भी Wordsworth अडॉप्ट करते हैं, क्योंकि ये निरंतर बेस्ट ऑब्जेक्ट्स से ही कम्युनिकेट करते हैं जिनसे लैंग्वेज के बेस्ट पार्ट को ओरिजिनली डिराइव किया गया है। और चूँकि ये सोसाइटी में भी हाई रैंक पर नहीं है, सब एक समान है और बहुत छोटे सर्किल में रहते हैं, तो समाज का दिखावा इनमें नहीं है और इसलिए अपने इमोशंस को सिंपल एक्सप्रेशन में इलेबोरेट करते हैं। तीसरा स्टेटमेंट कि उन्होंने पोएट्री की लैंग्वेज और डिक्शन पर कई स्टेटमेंट दिए और कहा कि पोएट का काम है इमिटेट करना और जहाँ तक पॉसिबल हो जो हमारी लैंग्वेज है उसे ही अडॉप्ट करना। तो लैंग्वेज ऑफ प्रोज और मेट्रिकल कंपोजिशन के बीच ना ही कोई इसेंशियल डिफरेंस है ना हो सकता है। तो ये थी Wordsworth के स्टेटमेंट्स। अब बात करते हैं Coleridge के क्रिटिसिज्म के बारे में। पहला, थीम्स ऑफ पोएट्री के। तो Coleridge पॉइंट आउट करते हैं कि खुद Wordsworth की ही कुछ कैरेक्टर लो और रस्टिक लाइफ से बिलोंग नहीं करते, और दूसरा कि उनकी लैंग्वेज और स्टेटमेंट उनकी घर या ऑक्यूपेशन से नहीं बल्कि कुछ कारणों से डिफरेंट है, जो अगर कोई डिफरेंट प्लेस या ऑक्यूपेशन से बिलोंग करते हैं उनमें भी हो सकती है। और ये कारण है पहला इंडिपेंडेंस, जो किसी आदमी को सर्विलिटी यानी चापलूसी से ऊपर उठाती है, और दूसरा सॉलिड रिलीजियस education जो बाइबल या अदर होली बुक्स से आती है और इंसान को अब अनुभवी बनाती है।
यानी इन सब का लेना देना ग्रामीण या शहरी से नहीं है। और Coleridge के ओपिनियन में तो अगर किसी इंसान में नेचुरल सेंसिबिलिटी और टेबल education की कमी है तो उसके लिए ये रूरल सॉलिट्यूड्स किसी काम के नहीं, बल्कि education और सेंसिबिलिटी के एब्सेंस में उसका मन कठोर और आदमी सेल्फिश, ग्रॉस यानी भद्दा और हार्ड हार्टेड हो जाता है। सेकंड स्टेटमेंट के लिए के लिए Coleridge कहते हैं कि रस्टिक पीपल सिर्फ नेचर के बारे में फैक्ट्स एक्सप्रेस कर सकते हैं, ना कि आइडियाज़ और थॉट्स। और इंसान की लैंग्वेज का बेस्ट पार्ट मात्र नेचर से कम्युनिकेट करने से नहीं आता, बल्कि education, नोबल थॉट्स और ह्यूमैनिटी से आता है। और जो भी नोबल और पोएटिक फ्रेज और वर्ड्स रस्टिक पीपल यूज़ करते हैं वो नेचर से नहीं बल्कि बार-बार बाइबल को सुनने से और पादरियों के धर्मोपदेश से डिराइव किया गया है। थर्ड स्टेटमेंट के लिए Coleridge बताते हैं कि हर इंसान की लैंग्वेज अकॉर्डिंग टू उसकी नॉलेज डिफर करती है। हर इंसान की लैंग्वेज में पहले उसकी इंडिविजुअल पेक्यूलियरिटी यानी खासियत होती है, उसके बाद उसके क्लास की जिससे वो बिलोंग करता है, और उसके बाद वर्ड्स और फ्रेजेस की जो यूनिवर्सल है। कोई भी दो मेन जिसकी क्लास सेम हो तब भी उनकी लैंग्वेज अलग होती है। पोएट्री की लैंग्वेज प्रोज से उसी तरह अलग है जैसे कन्वर्सेशन की लैंग्वेज प्रोज से अलग है, या फिर जैसे रीडिंग टॉकिंग से अलग है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि प्रोज और पोएट्री में यूज़ किए गए वर्ड्स सेम हो लेकिन उनका अरेंजमेंट डिफरेंट होता है। और ये डिफरेंस इसलिए रहता है क्योंकि पोएट्री में मीटर का यूज़ किया जाता है और मीटर के लिए वर्ड्स का अरेंजमेंट अलग तरीके से होना चाहिए, और इस तरह से कभी भी प्रोज और पोएट्री की लैंग्वेज सेम नहीं हो सकती। अब बात करते हैं Wordsworth की पोएट्री के वर्च्यूज़ के बारे में जिन्हें Coleridge ने एडमायर किया। फर्स्ट है कि उनकी लैंग्वेजेस में ग्रामेटिकली और लॉजिकली एक प्योरिटी है और मीनिंग के लिए अप्रोप्रिएट वर्ड्स यूज़ करते हैं। पोएट्री में हर वर्ड और हर फ्रेज पर विचार किया जाता है और केयरफुली स्टडी किया जाता है, तो Wordsworth की लैंग्वेज में प्योरिटी और फ्रेशनेस दिखती है। सेकेंड है उनके थॉट्स और सेंटिमेंट्स यानी भावनाएँ की मजबूती और सैनिटी यानी बुद्धिमानी बुक्स से नहीं ली गई, लेकिन ये उनकी अपनी मेडिटेटिव ऑब्जर्वेशन से मिली है। उनके थॉट्स और सेंटिमेंट्स फ्रेश और ओरिजिनल है। चूँकि बहुत से पैसेजेस में Wordsworth ऑब्सक्योर भी हैं, लेकिन ये ऑब्सक्योरिटी भी उनकी इम्प्योरिटी या कंफ्यूज्डनेस से नहीं बल्कि उनकी थॉट्स की गहराई के कारण अराइज हुई हैं।
थर्ड एक्सीलेंस है उनकी सिंगल लाइंस और पैराग्राफ्स की पावरफुल स्ट्रेंथ और ओरिजिनलिटी और abundance of apt and fallacious phrases और एक्सप्रेशन, यानी उचित और अप्रोप्रिएट फ्रेजेस और एक्सप्रेशन की प्रचुरता। चौथा वर्च्यू है उनकी इमेजेस और डिस्क्रिप्शंस में नेचर के लिए परफेक्ट ट्रूथ, जो उनकी नेचर के ऑब्जेक्ट से गहन परिचय को दिखाते हैं और पोएट्री में इन ऑब्जेक्ट्स के पेक्यूलियर शेप्स, मोशन और एनिमेशन को दिखाते हैं। ग्रेट पोएट कभी भी चीज़ों को तोड़ मरोड़ कर डिस्क्राइब नहीं करते, बल्कि उन पर सिर्फ चमक ला देते हैं। फिफ्थ है उनकी पोएट्री में पैथोज, करुण रस है, जो डीप और सटल थॉट का सेंसिबिलिटी के साथ तालमेल है। Wordsworth बहुत इमेजिनेटिव भी है और इस मामले में वो शेक्सपियर और मिल्टन के बराबर हैं। आगे Coleridge ने Wordsworth की पोएट्री में फॉल्ट्स को भी डिटेल में एग्जामिन किया, जो है कि पहला, Wordsworth की पोएम में इनकंस्टेंसी ऑफ स्टाइल है, यानी अचानक से ही पोएम्स हैप्पी स्टाइल से सिंक करते हुए बिल्कुल नीरस या अनडिस्टिंग्विश्ड यानी मामूली हो जाती है। उनका स्टाइल यूनिफॉर्मली एक्सीलेंट नहीं है। सेकेंड डिमेरिट को मैटर ऑफ फैक्टनेस कह सकते हैं। इसमें हर छोटी से छोटी चीज़ को, उनकी पोजीशन को इलेबरेट करते हैं, जैसे कि खुद पोएट को अपीयर हुई हो। हर एक्शन और कैरेक्टर को एक्सप्लेन करने के लिए एक्सीडेंटल सर्कमस्टांसेस का इलेबरेट हुआ है, लेकिन पोएट्री में ये सारी चीज़ें ऑब्जेक्शनेबल हैं, क्योंकि पोएट्री पार्टिकुलर नहीं यूनिवर्सल है। थर्ड डिफेक्ट है कुछ पोएम्स में ड्रामेटिक फॉर्म के लिए उनकी एक्सेसिव फॉन्डनेस, और, और इसके दो गलत रिजल्ट होते हैं। पहला, अगर कैरेक्टर अपनी लैंग्वेज यूज़ करता है जो उसे सूट करे तो इसका रिजल्ट इनकॉन्ग्रुइटी ऑफ स्टाइल होगा, जो पोएट और स्पीकर की लैंग्वेज में डिफरेंस के कारण अराइज होगा। और दू-, और दूसरा, अगर कैरेक्टर पोएट के ही मैनर में बोलता है तो वो अपनी इंडिविजुअलिटी और सिग्निफिकेंस यानी महत्व खो देगा और बस पोएट की एक माउथपीस बनकर रह जाएगा। आखिरी डीमेरिट है किसी सब्जेक्ट के लिए ज़्यादा ही ग्रेट थॉट्स और इमेजेस का यूज़ करना, और ये किसी जीनियस आदमी के लिए अजीब ही डिफेक्ट है कि वो अपनी हैबिचुअल लॉफ्टनेस यानी ऊंचाई या महत्व को साधारण ऑब्जेक्ट्स पर अप्लाई करे। तो ये थे Wordsworth की पोएट्री के मेरिट्स और डीमेरिट्स जो Coleridge ने बताए। Thank you.